हिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ mp assistant professor के सिलेबस में दिए गए, जैसे कि हमारा सिलेबस चल रहा था रामचरितमानस, और इसमें मैंने काफ़ी सारे टॉपिक जो है आप सभी को करवा दिए थे और बीच में जो है किसी कारणवश जो है वीडियो नहीं आ पाए थे, इसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ कि वीडियो जो है कंटिन्यू नहीं हो पाए थे। लेकिन अब यही कोशिश है कि जो हमारी वीडियो है वो लगातार आप सभी को इसी प्रकार से मिलती रहे। तो हमारा जो टॉपिक चल रहा था वो था रामचरितमानस, जिसके अंतर्गत अगर मैं बात करूँ कि मैंने कौन-कौन से टॉपिक आप सभी को करवा दिए हैं, तो पहले मैं इस चीज़ पे चर्चा कर लूँ। तो हमने बालकांड करवा दिया था, अयोध्या कांड हो चुका था और अरण्य कांड, ये तीनों टॉपिक हमारे कंप्लीट हो चुके थे। और आज जिस टॉपिक पे हम डिस्कस करने वाले हैं वो है किष्किंधा कांड, जिसमें आपको वर्षा ऋतु एवं शरद ऋतु के बारे में पढ़ना है। तो यहाँ तक कि जो प्रीवियस वीडियो है, ये सारे वीडियोस आपको मेरे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे और वहाँ आपको रामचरितमानस या फिर mp assistant professor Hindi करके जो है दो, अ, प्लेलिस्ट मिलेंगे। तो दोनों में से आप कोई भी चेक करेंगे तो आपको mp assistant professor के इस टॉपिक के बारे में जानकारी मिल जाएगी। और चलिए अब आज के इस टॉपिक पे हम बात करें अगर कि किष्किंधा कांड ये इसमें क्या है, तो देखिए, अ, श्री राम जी जब सीता माता की खोज करते हुए आगे बढ़ते हैं तो वो यहाँ, अ, पहुँचते हैं और यहाँ पे उनको किष्किंधा में जो है पहुँचते हैं, जहाँ के राजा जो है बाली और सुग्रीव आदि की कथा आपने सुनी हुई है। तो यहाँ मैं बाली के बारे में डिस्कस नहीं करूँगी। तो सुग्रीव जो है, अ, यहाँ पे फिर, अ, जो राम हैं उनकी दोस्ती सुग्रीव से हो जाती है और सुग्रीव जो है वादा करते हैं कि वो सीता माता की खोज में उनकी सहायता करेंगे। राम जो है बाली का वध आदि करते हैं। तो ये सब चीज़ें बीच की है, ये सब रामायण सबको पता है, तो वो इन चीज़ों पे मैं नहीं डिस्कस करूँगी। तो यहाँ पे वर्षा ऋतु और शरद ऋतु का वर्णन, यानी कि वो जो समय अवधि है, तो जब सुग्रीव को अपना राज्य मिल जाता है बाली के वध के बाद, तो वो बिल्कुल ही निश्चिंत हो चुके होते हैं। और इधर श्री राम जी जो है सीता माता की प्रतीक्षा कर रहे होते हैं कि अब सुग्रीव जो है हमारे साथ चलेंगे और हाँ, हमारे साथ युद्ध में जो है भाग लेंगे। तो यहाँ पे इसमें आपको यही देखने को मिलेगा। तो चलिए हम अपने टॉपिक पे आते हैं। और तो सबसे पहले मैं बात करूंगी किष्किंधा कांड में वर्षा ऋतु के वर्णन की। तो आज सबसे पहले जो हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे वो है वर्षा ऋतु का वर्णन। तो यहाँ कहते हैं, प्रथम ही देव ही गिरि गुहा राखेउ रुचिर बनाए, राम कृपा निधि कछु दिनों बास करेंगे आए। तो यहाँ कहते हैं कि देवताओं ने देवनगिरी कि देवताओं ने पहले से ही उस पर्वत की एक गुफा को सुंदर से सजा रखा था। प्रथम ही तो पहले ही, यहाँ प्रथम ही से तात्पर्य है पहले ही, तो देवताओं ने जो है पहले ही वो जो पर्वत है उसको बहुत ही सुंदर सा बना रखा था, सुंदर सा सजा रखा था। राम कृपानिधि कछु दिन बास करेंगे आए। तो उन्होंने सोच रखा था कि कृपा की खान, कृपा निधि यानी कृपा के खान श्री रामचंद्र जी जो है यहाँ पर कुछ दिन आकर निवास करेंगे। तो इसलिए उन्होंने जो है पहले से ही इस गुफा को बहुत ही सुंदर बना रखा था। फिर चौपाई है, सुंदर बन कुसुमित अति शोभा, गुंजत मधुप निकर मधुलोभा, कंद मूल फल पत्र सुहाए, भये बहुत जबते प्रभु आए। तो यहाँ कहते हैं सुंदर बन कुसुमित अति शोभा, कि सुंदर जो वन है वो कैसा है, फूलों से सजा हुआ है, सुशोभित है। गुंजत मधुप निकर मधुलोभा, मधु के लोभ से भौरों के समूह, तो जो भौरे हैं वो यहाँ पे कि मुझे यहाँ पे फूलों का, क्योंकि फूल लदे हुए हैं तो फूलों पे उनको मधु मिलेगा, तो इस लालच में जो भौरे हैं वो वहाँ पे फूलों के आसपास मंडरा रहे हैं, गुंजार कर रहे हैं। कंद मूल फल पत्र सुहाए, भय बहुत जब ते प्रभु आए। तो जब से प्रभु आए हैं तब से कंद मूल फल फूल जो भी हैं सब क्या है, बहुत अधिक मात्रा में जो है सुशोभित हो गए हैं, खिल गए हैं। उस वन में उनकी संख्या जो है बहुत अधिक हो गए हैं उस पर्वत पे। देखी मनोहर शैल अनुपा, रहे तह अनुज सहित सुरभूपा, मधुकर खग मृग तनुधरि देवा, करही सिद्ध मुनि प्रभु के सेवा। तो यहाँ कहते हैं कि देखी मनोहर शैल अनुपा, कि मनोहर और अनुपम जो ये पर्वत है, शैल यानी कि पर्वत, तो इस मनोहर अनुपम पर्वत को देखकर रहे तह अनुज सहित सुरभूपा, कि देवताओं के सम्राट भी श्री रामचंद्र जी और उनके छोटे सहित भाई सहित वो वहाँ रह गए। यानी कि जो देवता हैं वो भी इस अनुपम दृश्य को, अनुपम उनको देख रहे हैं कि यहाँ पे श्री राम जी अपने भाई के साथ वहाँ निवास करेंगे। मधुकर खगमृग तनु धरि देवा, देवता सिद्ध मुनि और भौरे पशु पक्षियों के, यानी कि जो देवता है वो करही सिद्ध मुनि प्रभु के सेवा। तो जो ये मुनि है, देवता है, ये सारी क्या है, पशु पक्षियों का, भौरों का, इन सब का रूप धारण करके प्रभु की सेवा में लग गए हैं। आगे कहते हैं, मंगल रूप भयो तब ते किन्ह निवास रमापति जब ते, फटिक शिला अति शुभ्र सुहाई, सुख आसीन तहाँ दऊ भाई। तो यहाँ कहते हैं कि मंगल रूप भयो वन तब ते, कि वन का जो स्वरूप है वो मंगल के रूप बन गया है, मंगल समान यानी सुखमय जो है बहुत ही यहाँ का वातावरण हो गया है। किन्ह निवास रमापति जब ते, कि जब से रमापति यानी कि श्री रामचंद्र जी ने यहाँ निवास किया है तब से इस वन का स्वरूप ही बदल गया है, बहुत ही यहाँ पे मंगलमय हो गया है। फटिक शिला अति शुभ सुहाई, सुंदर मणि की उज्जवल जो है शिलाएं कैसी दिख रही है, <clears throat> मणि के समान उज्जवल दिख रही है। सुख आसीन तहाँ दो भाई, और वहाँ पर दोनों भाई जो है सुखपूर्वक विराजमान हैं। कहत अनुजसन कथा अनेका, भगति बिरत नृप नीति विवेका। बरसा काल मेघ नभ छाए, गरजत लागत परम सुहाए। तो यहाँ कहते हैं कि कहत अनुजा सन कथा अनेक, कि श्री राम जी जो है छोटे भाई से, अपने छोटे भाई जो लक्ष्मण हैं उनसे भक्ति, विरत यानी कि विराग, वैराग्य जो होता है, नृपनीति यानी कि राजनीति और ज्ञान विवेक यानी कि ज्ञान संबंधी अनेक कथाएं जो है इस शिला पे बैठ के लक्ष्मण जी को वो अनेक कथाएं कहते हैं। वर्षा काल मेघ घन छाए, वर्षा काल में आकाश में जो है बादल छा गए हैं। गरजत लागत परम सुहाए, और बादल जो है गरजते हुए बहुत ही सुहावना लग रहे हैं। तो वहाँ के मौसम, वहाँ के दृश्य का वर्णन किया गया है कि जब से प्रभु वहाँ आए हैं उस पर्वत पे सब चीज़ें जो है आनंदमय हो गई है। लक्ष्मण देखो मोरगन नाचत बारिद पेखी, गृह बिरति रत हरस जस विष्णु भगत कहूँ तेखी। तो यहाँ कहते हैं कि श्री राम जी कहते हैं लक्ष्मण देखो मोरगन नाचत बारिद पेखी, कि हे लक्ष्मण ये देखो मोरों का जो झुंड है वो किस प्रकार से बादलों को देखकर, बारिद पेखी कि बादलों को देखकर जो है नाच रहा है। गृह बिरतिरत हरस जस विष्णु भगत कहूँ देखी, जैसे कि वैराग्य में अनुरक्त होकर गृहस्थ जो है किसी विष्णु भक्त को देखकर हर्षित होता हो। यानी कि कोई आदमी अगर वैराग्य में अनुरक्त हो जाए, लीन हो जाए और गृहस्थ जो है वो किसी विष्णु भक्त को देखकर हर्षित हो जाता है, खुशी हो जाता। तो यहाँ तात्पर्य है कि जिस प्रकार से कोई व्यक्ति जो गृहस्थ में रह रहा हो और किसी वैराग और उसके अंदर वैराग की भावना हो और वो विष्णु, किसी विष्णु भक्त को देखकर खुश हो जाता है, यानी अगर उसकी कामना ईश्वर प्राप्ति की होती है और सामने ही उसको वो चीज़ मिल जाता है, एक विष्णु भक्त मिल जाता है, तो वो खुश हो जाता है कि मैंने जिस चीज़ की कामना की थी वो मिल गया। तो इसी प्रकार से यही चीज़ जो है यहाँ देखने को मिलती है कि मोर जो है वो बादलों को देख के नाच रहे हैं। घन घमंड नभ गरजत घोरा, प्रियाहीन डरपत मन मोरा, दामनी दमक घन दमक रह नघन माही, खल के प्रीति जथा थिर नाही। तो कहते हैं कि घन घमंड नभ गरजत घोरा, कि आकाश में जो बादल है वो घुमड़ घुमड़ कर घोर गर्जना कर रहे हैं, शोर कर रहे, गरज रहे हैं। प्रियाहीन डरपत मन मोरा, और प्रिया यानी कि सीता जी के बिना मेरा मन जो है वो डर रहा है। दामनी दमक रह नघन माही, और बिजली की जो ये चमक है वो बादलों में ठहरती ही नहीं, रुकती ही नहीं है। खल के प्रीति जथा थिर नाही, जैसे कि दुष्ट की प्रीति स्थिर नहीं रहती, यानी कि दुष्ट जो है अगर किसी से प्रेम व्यवहार भी करता है तो वो स्थिर नहीं रहती, ज़्यादा समय के लिए नहीं रहती। इसी प्रकार से बादलों की जो ये चमक है वो बादलों में स्थिर नहीं रहती, कहीं पर तो फटती ही है। इसी प्रकार आगे है, बरसही जलद भूमि नियरा नियरारे, जथा नवहि बुध विद्या पाए, बूंद आघात सही गिरि कैसे, खल के बचन संत सह जैसे। तो यहाँ कहते हैं कि बादल बरसही जलद भूमि निहारे, कि बादल जो है वो भूमि यानी पृथ्वी के पास आकर जो है पृथ्वी के समीप आकर नीचे उतर कर, यानी ऊपर से जो है नीचे पृथ्वी पर जल बरसता है, तो यही कह रहे हैं कि बादल जो है वो पृथ्वी पर आके बरस रहा है। जथा नवही बुद्ध विद्या पाए, जैसे कि विद्या पाकर विद्वान जो है वो विनम्र हो जाते हैं, ऐसे ही धरती जो है उस पर ये बूंदें बरस रही है। बूंद आघात सही गिरी कैसे, और ये जो बूंदों की चोट है वो पता नहीं पर्वत कैसे सहते हैं। खल के वचन संत जैसे, इस प्रकार से दुष्टों के वचन जो है वो संत सहते हैं, उसी प्रकार से ये जो बूंद है उसकी चोट को पर्वत सहते हैं।
क्षुद्र नहीं भरी चली तुराई, जस थोरे हूँ तन खल इतराई, भूमि परत भा ढाबर पानी, जनु जिवही माया लपटानी। तो यहाँ कहते हैं कि क्षुद्र नदी भरी चली तुराई, कि छोटी नदियाँ जो है वो भरकर तुराई हुई चली, यानी कि किनारों को तोड़ती हुई चली। तो छोटी नदियाँ जो है वो किनारों को तोड़ती हुई चली। जस थोरे हु धन खल इतराई, इस प्रकार से यानी कि जैसे छोटी नदियों में अगर पानी भर गया है तो वो क्या है अपने किनारों को तोड़ती हुई निकल गई हैं। ठीक उसी प्रकार से जैसे कि अगर किसी दुष्ट व्यक्ति के पास धन आ जाए तो वो इतरा उठते हैं, उसमें और भी मतलब घमंड जो है आ जाता है। इसी प्रकार से थोड़ी सी नदियों में पानी आ गई तो ये किनारों को ही तोड़ने लग गई। भूमि परत भा ढाबर पानी, कि पृथ्वी पर पानी जो है पड़ते ही क्या हो गया है, वो गंदा हो गया है। जनु जीव ही माया लपटानी, जैसे कि शुद्ध जीव के माया लिपट गई हो, क्योंकि पृथ्वी पर जब पानी पड़ता है तो पानी और मिट्टी का जो है संपर्क होता है, जिसके माध्यम से जो पानी है वो अपने शुद्ध रूप में ना रह के गंदा हो जाता है। इसी प्रकार से जो ये शुद्ध जीव है माया में लिपट जाता है, इस प्रकार से में प्रतीत होता है। समिटी समिटी जल भर ही तलावा, जिमि सदगुण सज्जन पही आवा, सरिता जल जल निधि महु जोई, होई अचल जिमि जिव हरि पाई। तो कहते हैं कि समिटी समिटी जल भर ही तलावा, कि जल जो है एकत्र होकर तालाबों में भर रहा है, यानी समेट समेट के ये जल कहाँ जा रहा है, तालाबों में इकट्ठा हो रहा है। जिमि सद्गुण सज्जन पही आवा, कहते हैं कि जैसे सद्गुण जो है सज्जन के पास, यानी गुण अगर किसी सज्जन पुरुष की बात करें तो एक ही साथ उसमें सारे गुण नहीं आ जाते, एक एक करके धीरे धीरे उसके अंदर गुण जो है भरते चले जाते हैं। उसी प्रकार से ये जो तालाब है उसमें ये जल एकत्रित होता जा रहा है। सरिता जल जल निधि महु जोई, जैसे नदी का जल जो है वो जल निधि महु जोई यानी कि समुद्र में जाकर स्थिर हो जाता है। होई अचल जिमि जीव हरि पाई, उसी प्रकार से जो ये मनुष्य है, ये जो जीव है वो हरि को पाकर, ईश्वर को पाकर अचल हो जाता है, यानी कि जो ये आवागमन की अवस्था है, इस धरती पर आना जाना है, उससे मुक्त हो जाता है। हरित भूमि तृण संकुल समुझी परहि नहीं पंथ, जिमि पाखंड बाद ते गुप्त होहि सदग्रंथ।
तो हरित भूमि तृण संकुल समुझ ही, कि पृथ्वी जो है, तृण यानी घास, कि पृथ्वी जो है वो कैसी हो गई है, जब उसमें बारिश का जल आया है तो वो घास से परिपूर्ण हो गई है। उससे क्या है कि जो रास्ते हैं समुझी ही परे ही नहीं पंथ, उससे रास्ते जो है वो समझ नहीं पड़ते हैं, रास्ता दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि सभी ओर क्या है, घास से भर गई है। जिमी पाखंड बाद ते गुप्त हो ही सदग्रंथ, कि जैसे कि पाखंड मत के यानी जो पाखंड लोग होते हैं, पाखंडी लोग अगर प्रचार करें तो सदग्रंथ जो अच्छे ग्रंथ भी होते हैं, अच्छी बातें भी होती है, वो लुप्त हो जाती है। इसी प्रकार से जो रास्ता है वो नहीं समझ में आता। दादुर धुनि चहु दिशा सुहाई, वेद पढ़हि जनु बटु समुजाई समुदाई, नव पल्लव भय विटप अनेका, साधक मन जस मिले विवेका। तो यहाँ कहते हैं कि दादुर धुनि चहु दिशा सुहाई, दादुर यानी कि मेंढक, तो चारों दिशाओं में जो है, चहु दिशा चारों दिशाओं में जो है मेंढकों की ध्वनि सुनाई दे रही है, जो कैसी प्रतीत हो रही है, बहुत ही सुहाई यानी कि सुहावनी सी लग रही है। वेद पढ़ही जनु बटु समुदाय, ऐसा लगता है कि विद्यार्थियों विद्यार्थियों के जो समुदाय हैं वो वेद पढ़ रहे हैं। नव पल्लव भय विटप अनेका, अनेक वृक्षों में जो है नए नए पत्ते जो है आ गए हैं। साधक मंजस मिले विवेका, जिससे वे क्या वृक्षों में जब नए पत्ते आ जाते हैं तो वो हरे भरे से प्रतीत होते हैं। ऐसे ही जैसे कि कोई साधक के मन को इस ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है तो इसी प्रकार से प्रतीत हो रहा है। वो उसका मन जो है ज्ञान प्राप्ति से शांत हो जाता है, सुंदर सा प्रतीत दिखाई देता है, उसका चेहरा खिला हुआ दिखाई देता है। इसी प्रकार से जो है वृक्षों पर नए पत्ते आने से वे हरे भरे सुशोभित प्रतीत होते हैं। अर्क जवास पातु बिनु भयु, जस सुराज खल उद्यम गयु, खोजत कतहु मिलई नहीं धूरी, करे क्रोध जिमि धर्म ही दूरी। तो यहाँ कहते हैं कि अर्क जवास पात बिनु भयु, कि अर्क यानी कि जो मदार का पेड़ होता है और जवास का जो पेड़ होता है वो बिना पत्ते के हो गए हैं। पात बिनु भयु कि बिना पत्ते के हो गए हैं, उनके पत्ते जो है झड़ गए हैं। जस सुराज खल उद्यम गए, जैसे कि श्रेष्ठ राज्य में जो है दुष्टों का उद्यम जाता रहा, यानी कि जैसे कि जहाँ पे अच्छे लोग या अच्छे राज्य, जस सुराज यानी कि जहाँ पे श्रेष्ठ राज्य अच्छे राज्य है वहाँ पे दुष्टों का जो है उद्यम यानी कि दुष्टों की एक नहीं चली। जहाँ पे अच्छे लोगों की संगत हो वहाँ दुष्टों का कोई भी भय नहीं चलता, कोई भी दुष्टों का काम नहीं चलता। ऐसे ही अर्क और जवास के पत्ते क्या है, झड़ गए हैं। खोजत कतहु मिलई नहीं धूरी, और धूल जो है, यानी जब वर्षा ऋतु आ गई है तो सारा क्या है, आ, समग्र जो धूल है वो कहीं भी दिखाई नहीं दे रही है। वर्षा ऋतु के कारण सब कुछ क्या है, गीला गीला हो गया है, तो धूल कहीं भी दिखाई नहीं पड़ रही है। करई क्रोध जिमि धर्म ही दूरी, जैसे कि क्रोध जो है वो धर्म को दूर कर देता है, इसी प्रकार से वर्षा ऋतु ने जो है इस धूल को नष्ट कर दिया है। शशि संपन्न सोह मही कैसी, उपकारी के संपत्ति जैसी, निशितम घन खद्योत विराजा, जनु दंभही कर मिला समाजा। तो यहाँ कहते हैं कि शशि संपन्न सोह मही कैसी, कि अन्न से युक्त, यानी शशि संपन्न, शशि से तात्पर्य यहाँ अन्न से है कि जो खेती है वो कैसी हो गई है, वो हरी भरी हो गई है। और हरी भरी होने के कारण जो है ये पृथ्वी जो है शशि संपन्न सोह मही कैसी, मही यानी धरती, तो ये धरती जो है वो इस अनाज से जो है लहराती हरी भरी सी प्रतीत हो रही है। उपकारी के संपत्ति जैसी, जैसे कि उपकारी पुरुष की संपत्ति हो उसी प्रकार से ये देखने में हरी भरी प्रतीत होती है। निशितम घ-, घन खद्योत विराजा, रात के घने जब अंधकार होते हैं उसमें जैसे जुगनू चमकते रहते हैं, अंधकार में शोभा पाते हैं, यानी कि जुगनू जो है चमकते रहते हैं, इसी प्रकार से जनु दम्भही कर मिला समाजा, मानव का, मानो जैसे कि दम्भियों का समाज जो है आज उठा हो, तो ऐसा ही रात के घने अंधकार में जुगनू जो है वो प्रतीत हो रहे हैं, चमकते प्रतीत हो रहे हैं। महावृष्टि चले फूटे कियारी, जिमी स्वतंत्र भय बिगरही नारी, कृषि निरावही चतुर किसाना, जिमी बुद्ध तजही मोह मदमाना। तो यहाँ कहते हैं महावृष्टि चले फूट कियारी, कि अगर महावृष्टि यानी कि, अ, बहुत ज़्यादा मात्रा में भारी वर्षा हो जाए तो उससे क्या है, जो क्यारियाँ हैं, जो खेतों के चारों ओर जो ये क्यारियाँ लगी होती है वो फूट गई है। जिमी स्वतंत्र भय बिगरही नारी, तो ऐसा प्रतीत होता है जैसे कि स्वतंत्र होने से स्त्रियाँ जो है वो बिगड़ जाती हैं, तो कुछ इसी प्रकार से प्रतीत हो रहा है। कृषि निरावही चतुर किसाना, और चतुर किसान जो है वहाँ पे जब देख रहे हैं कि क्यारियाँ फूट गई है तो इस वर्षा का वो लाभ उठा रहे हैं और चतुर किसान जो है वो खेतों को निरा रहे हैं, यानी कि उसमें जो बेकार की चीज़ें हैं, घास आदि है, उनको वो निकाल के फेंक रहे हैं, उसकी निराई कर रहे हैं। जिमी बुद्ध तजही मोह मद माना, जैसे कि विद्वान लोग जो है मोह का और बुरी चीज़ों का जिस प्रकार से त्याग कर देते हैं, उसी प्रकार से किसान लोग जो है वो वर्षा के आने से जो वो खेत में पूरा पानी सा हो गया है, तो यहाँ फसल के लिए जो है खेत जो है अच्छा हो गया है, तो इसके लिए वो क्या कर रहे हैं, जो खेत में गंदी चीज़ें हैं, घास है, बेकार की जो खरपतवार है, उनको वो निकाल निकाल के फेंक रहे हैं, यानी कि अवसर का जो है लाभ उठा रहे हैं। देखियत चक्रवाग खग नाही, किल कलहि पाई जिमि धर्म पराही, ऊसर बरसई तृणि नहीं जामा, जिमि हरिजन ही उपज न कामा। तो यहाँ कहते हैं कि देखत चक्रवाक खग नाही, कि जो ये चकवा पक्षी होता है, चक, चक्रवाक यानी कि जो चकवा पक्षी होते हैं वो कहीं भी दिखाई नहीं दे रहे हैं। कलही पाई जिमि धर्म पराही, जैसे कि कलयुग को पाकर धर्म जो है वो भाग जाता है, यानी कि जो धर्म है वो इस कलयुग को देखकर भाग जाता है। इसी प्रकार से इस वर्षा में कहीं भी चकवा पक्षी दिखाई नहीं दे रहे हैं। ऊसर बरसी तृण नहीं जामा, ऊसर में जो है यानी हर जगह जो है वर्षा होती है, तो ऊसर में वर्षा होती है पर वहाँ घास नहीं जम बनती, तृण नहीं जामा, यानी कि जब धरती ऊसर यानी कि बंजर, जो बंजर धरती है, वर्षा तो वहाँ भी होती है लेकिन क्या है वहाँ पे घास नहीं उगती क्योंकि वो बंजर धरती है। जिमि हरिजन हिये उपज न कामा, कि जैसे जो हरि भक्त हैं उनके हृदय में काम उत्पन्न नहीं होता, इसी प्रकार से जो ऊसर धरती होती है, जो बंजर धरती होती है, वहाँ पे घास नहीं उगती, वहाँ पे बुराई जो है वो नहीं जन्मती। विविध जंतु संकुल मही भ्राजा, प्रजा बाढ़ जिमि पाई सुराजा, जह तह रहे पथिक थकी नाना, जिमि इंद्रिय गण उपजे ज्ञाना। तो यहाँ कहते हैं कि विविध जंतु संकुल मही भ्राजा, कि पृथ्वी जो है वो क्या है, अलग अलग बहुत ही प्रकार के जीव जंतुओं से भरी पड़ी है, शोभा देती है। प्रजा बाढ़ जिमि पाई सुराजा, जैसे कि सुराज्य पाकर प्रजा की जो है वृद्धि हो जाती है, इसी प्रकार से इस पृथ्वी पर भी अलग अलग प्रकार के अनेक प्रकार के प्राणी रहते हैं। जहाँ तहाँ रहे पथिक थकी नाना, और जो जहाँ तहाँ अनेक पथिक जो है वो थक कर ठहरे हुए हैं। जिमि इंद्रियगण उपजे ज्ञाना, जैसे कि ज्ञान की उपज होने पर इंद्रियाँ जो है वो शिथिल पड़ जाती है, यानी गलत चीज़ों की तरफ जाना छोड़ देती है।
एक जगह पर स्थिर हो जाती है, उसी प्रकार से जो पक्षी पश जो पथिक है वो भी एक स्थान पर ठहरे हुए हैं, इधर उधर नहीं भटक रहे हैं, क्योंकि मौसम जो है वो अच्छा हो गया है। कबहु प्रबल बस बह मारुत जहता मेघ बिलाही, जिमि कपूत के उपजे कुल सधर्म नसाही। तो कहते हैं कि कबहु प्रबल बह, कि कभी कभी जो हवा है वो बहुत ही जोर से चलने लगती है, जहाँ तहाँ मेघ बिलाही, जिससे बादल क्या है वो जहाँ तहाँ गायब हो जाते हैं, हवा के कारण जो है इधर उधर भाग जाते हैं। जिमी कपूत के उपजे कुल सधर्म नसाही, कि जैसे कि अगर किसी कुल में कुपुत्र जन्म हो ले जाए तो जो भी कुल का जो उत्तम आचरण होता है वो नष्ट हो जाता है। इसी प्रकार से वायु के चलने से जो बादल है वो गायब हो जाते हैं। कबहु दिवस मह निबिड़ तम कबहु प्रगट पतंग, बिनसई उपजई ज्ञान जिमी पाई कुसंग सुसंग। तो कहते हैं कि कबहु दिवस मह निबिड़तम, कि कभी जो है बादलों के कारण दिन में भी क्या है घोर अंधकार जो है वो छा जाता है, तो वहीं पे क्या है कभी क्या है सूर्य भी प्रकट हो जाता है। तो मौसम जो है अलग-अलग प्रकार से बदलता रहता है। तो कभी क्या है दिन में घोर अंधकार छा जाता है बादल के कारण, तो कभी जो है सूर्य प्रकट हो जाता है। बिन सही उपजय ज्ञान जिमी पाई कुसंग सुसंग, जैसे कि कुसंग पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है और सुसंग पाकर उत्पन्न हो जाता है। तो यहाँ कहते हैं कि जैसे कि अगर अच्छे लोगों का संग मिलता है तो अच्छी चीज़ें आती है और बुरे लोगों का संग आता है तो जो ज्ञान है वो नष्ट हो जाता है। इसी प्रकार जो बादल है उसके कारण घोर अंधकार दिन में भी मिल जाता है और कभी-कभी सूर्य भी प्रकट हो जाते हैं। तो यहाँ पर हमारा वर्षा ऋतु का जो वर्णन है वो समाप्त होता है। तो आज के वीडियो में मैं इतना ही बताऊंगी और कल जो हमारा टॉपिक रहेगा वो होगा शरद ऋतु का वर्णन। और इस प्रकार से हमारा किष्किंधा कांड भी इन दोनों टॉपिक को मिला के ख़त्म हो जाएगा। और भी हमारे जो भी टॉपिक्स हैं मैं कोशिश करूँगी कि जल्द से जल्द कवर किए जाए, जो भी हमारा छूट गया था, क्योंकि इतने में तो काफ़ी टॉपिक हमारे कंप्लीट हो जाते। चलिए जो भी है अब जैसे होगा वैसे ही करना पड़ेगा। और भी आपकी कोई समस्या हो तो कमेंट ज़रूर करते रहिएगा। आगामी समय में आपको उन सभी पर वीडियो मिलते रहेंगे। धन्यवाद।